Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम Nidhi है। दोस्तों, फंडामेंटल राइट्स को हमने एक एक करके समझ लिया अपने स्टैटिक पॉलिटी में। आज से मैं शुरू करने वाली हूँ पॉलिटी PYQs। Now PYQs की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है जब हम तैयारी कर रहे होते हैं UPSC जैसे एग्जाम की। क्यों ज़रूरी होते हैं PYQs? Because इससे आपको ना आइडिया लग जाता है कि किस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। साथ में आप अपने ब्रेन को ट्रेन कर रहे होते हैं to attempt these questions, previous questions को सॉल्व कर कर। दूसरा, तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये होता है कि आप इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं with the help of these PYQs। तो इस सीरीज में आपको 2013 से लेकर 2023 तक, यानी पास्ट 10 इयर्स के PYQs में करवाने वाली हूँ। ठीक है, सबसे पहले थोड़ा सा you know पीछे जाते हैं और ट्रेंड देख लेते हैं। तो 2015 से अगर मैं बात करूं, एवरेज अगर आप देखेंगे तो we can see 12 से 15 क्वेश्चंस हमें देखने को मिलते ही हैं पॉलिटी के, out of the 100 questions, which is around 15% of the paper. तो ये जो क्वेश्चंस हैं ये मॉडरेट टू डिफिकल्ट और इजी टू मॉडरेट लेवल के होते हैं। यहाँ पर पॉलिटी जैसे सब्जेक्ट में अगर मैं बात करूँ स्पेसिफिकली तो ये काफ़ी अच्छा चांस होता है आपका क्वेश्चंस को सही करने का, because अगर आपसे you know चार पांच ऑप्शंस देकर भी क्वेश्चन पूछा है तो आपको कुछ ना कुछ उसमें पता होगा because आपने पढ़ा है। And there are some topics which are very very important. ठीक है, जो अभी हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे भी ना तो उसमें भी हम देखते हुए चलेंगे। अगर मैं पिछले साल की बात करूं तो 15 क्वेश्चंस पॉलिटी से आए थे which were moderate to difficult level. थोड़ा डिफिकल्ट पेपर आया था, लेकिन अगर आपने तैयारी अच्छे से की है, आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं, तो आप उन क्वेश्चंस को अच्छे से अटेम्प्ट कर सकते हो, इजीली अटेम्प्ट कर सकते हो। ठीक है, अब अगर हम प्रीवियस क्वेश्चंस को एग्जामिन करें तो हम देखेंगे कि कुछ सेक्शंस हैं पॉलिटी के जो बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब these are the topics जो आप बिल्कुल भी छोड़ना अफोर्ड नहीं कर सकते हैं पॉलिटी में, and they are the fundamental rights, the fundamental duties, DPSPs, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से हैं, अलॉन्ग विद प्रियम्बल। और प्रियम्बल और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जो है, यहाँ से आपको क्वेश्चंस ऑन एंड ऑफ मिलते हैं, तो आप ये टॉपिक्स भी मिस नहीं करेंगे। हाँ, जैसे इस समय सिटीजनशिप को लेकर बात चल रही है, है ना, तो ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाता है कि भाई सिटीजनशिप को लेकर, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है उसको लेकर बात चल रही है, उसको वो चर्चाओं में है, तो सिटीजनशिप इंपॉर्टेंट है। अब उसमें आर्टिकल्स इतने इंपॉर्टेंट नहीं होंगे, जो प्रोविजंस हैं, जो प्रावधान है, वो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो कहीं ना कहीं हमें करंट को रिलेट करना पड़ता है अपने स्टैटिक टॉपिक से, कन्वेंशनल से आप रिलेट करेंगे तभी हम आगे बढ़ेंगे इसमें। ठीक है, इसके अलावा लेजिस्लेटिव, कॉन्स्टिट्यूशनल, लोकल गवर्नमेंट वाले जो टॉपिक्स हैं ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं, जिसमें जो पंचायती राज सिस्टम है, पी आर आईज हैं, वो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। संवैधानिक जो ऑफिसेज हैं वो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अब रीसेंट समय में पिछले कुछ सालों से Supreme Court has become a very very important topic, क्योंकि बैक टू बैक जजमेंट्स हम देखते हैं, कुछ कॉन्ट्रोवर्शियल इश्यूज पर जजमेंट्स आए हैं और कुछ ना कुछ चर्चाओं में सुप्रीम कोर्ट किसी ना किसी वजह से बने ही रहते हैं हमेशा, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब इसमें जो टॉपिक न्यूज़ में चल रहा है, क्या वो टॉपिक इंपॉर्टेंट है? हाँ जी, वो टॉपिक इंपॉर्टेंट है अलॉन्ग विद द कन्वेंशनल, जैसे पावर्स ऑफ सुप्रीम कोर्ट या इंडिपेंडेंस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, ये टॉपिक्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट जुडिशरी ओवरऑल आपको पढ़ना चाहिए। तो ये कुछ टॉपिक्स हैं जिनको आप बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकते हैं छोड़ना अपनी प्रीलिम्स तैयारी में, और इन्हीं का एक्सटेंशन हम मेंस में भी देखते हैं। मेंस में थोड़ा और एलैबोरेट हो जाता है, थोड़ा और इन टॉपिक्स को इन डेप्थ पढ़ना होता है, लेकिन प्रीलिम्स का मेंस की तैयारी करते हैं हम। प्रीलिम्स में तो इन सेक्शंस को बिल्कुल नहीं छोड़ना, यहाँ पर आपको सब कुछ आना चाहिए, ठीक है। चलो इसके बारे में तो हो गई बात। अब बात करेंगे, अब देखेंगे क्वेश्चंस, कुछ प्रीवियस एक क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे मेरा टारगेट रहेगा कि मैं आपको चार से पांच क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर के वो सॉल्व कराऊं विद एक्सप्लेनेशन। अगर क्वेश्चन लेंदी है तो चार क्वेश्चंस करेंगे, अगर क्वेश्चन छोटे हैं, you know one liner questions हैं, तो हम पाँच से छः क्वेश्चंस भी करेंगे, लेकिन बहुत सारे क्वेश्चंस नहीं करेंगे। यहाँ पे PYQs करने का इंटेंट, रीजन तो मैंने आपको बता दिया, इंटेंट होता है एक तरह से आप ना कुछ टॉपिक्स, अब ये तो पॉसिबल नहीं है कि हम कवर टू कवर बुक को याद रखें, तो कई बार जब हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, पीवाईक्यू सॉल्व करते हैं, तो कुछ टॉपिक्स जो हमने बुक से शायद डायरेक्टली नहीं पढ़े होते वो भी हमारे दिमाग में आ जाते हैं, उनके बारे में भी हम, उनको लेकर भी हम तैयारी कर सकते हैं। लाइक एक्सप्लेनेशन जब मैं आपको दूंगी तो उसमें डिटेल एक्सप्लेनेशन होगा तो आपको समझ में आएगा। चलिए before we move forward, this is a small introduction about me. ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जहाँ पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं दोस्तों। एन डी लाइव टेन मेरा कोड है जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं to unlock exclusive content on a platform, और हमारे ऑफलाइन सेंटर भी आप जा सकते हैं और अवेल कर सकते हैं थर्टी फाइव परसेंट तक का डिस्काउंट मेरा कोड यूज़ करके on the subscriptions. Comment section के पिंड कमेंट में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक काउंसलिंग फॉर्म मिलेगा, उस फॉर्म को फिल कर दीजिए, बिल्कुल फिल कीजिएगा, it hardly takes one minute. वहाँ पर आपसे एजुकेटर कोड पूछा जाता है, उस एजुकेटर कोड में please use my code N D live ten so that मुझे आपके बारे में पता लग जाए और मैं भी आपको सपोर्ट कर सकूँ आपकी तैयारी में। इसके अलावा हमारा करोलबाग सेंटर जो है दिल्ली में, वहाँ पर हम ये कोर्सेज लेकर आए हैं दो हज़ार पच्चीस छब्बीस के लर्नर्स के लिए। थर्टी फाइव परसेंट डिस्काउंट आपको मिलेगा, लेकिन उसके लिए आपको मेरा कोड यूज़ करना है एन डी लाइव टेन। आप किसी भी डाउट या क्वेरी के लिए सेंटर विजिट कर सकते हैं या फिर इस नंबर पर भी कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा जो मुखर्जी नगर सेंटर है हमारा, वहाँ पर भी हम ये कोर्सेज लेकर आए हैं आपके लिए दो हज़ार पच्चीस छब्बीस के लिए। अगेन एन डी लाइव टेन आप कोड यूज़ कर सकते हैं to avail the best discount which is thirty five percent as of now. कोई भी डाउट या क्वेरी के लिए आप सेंटर विजिट कर सकते हैं, इस नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं।
साथ ही प्रयागराज में रहने वाले बच्चों के लिए भी हमारे कोर्सेज शुरू हो गए हैं अनअकैडमी ऑफलाइन सेंटर्स पर, जहां ना केवल आपको UPSC का फाउंडेशन कोर्स मिल रहा है विद प्लस सब्सक्रिप्शन, यूपीपीसीएस का फाउंडेशन सक्सेस प्रोग्राम भी हम यहाँ पर लेकर आए हैं आपके लिए। क्योंकि इंट्रोडक्टरी बैचेस हैं, इंट्रोडक्टरी कोर्सेज हैं, तो आपको यहाँ 40% डिस्काउंट मिल जाएगा विद माई कोड NDLIVE10। अभी जाइए, सेंटर विजिट कीजिए, सेंटर सिविल लाइंस में है, या फिर और जानकारी आप इस नंबर पर कॉल कर कर भी ले सकते हैं। साथ में जो दिल्ली वाले बच्चे हैं उनके लिए भी 2024 के क्रैश कोर्सेज हम ले आए हैं दोस्तों, जहां पर सी सैट और प्रीलिम्स क्रैश कोर्स हम शुरू कर रहे हैं बहुत ही जल्द। अभी जाकर ऑफलाइन सेंटर्स विजिट कर लीजिए और वहां पर जो भी कोर्सेज हैं, जो भी ऑफर्स हैं आपको मिल जाएंगे। बिल्कुल भी कोड मत भूलिएगा NDLIVE10, so that I can also help you in your preparation. चलिए शुरुआत करते हैं with the first question. So consider the following statements. Pursuant to the report of H. N. Sanyal Committee, the Contempt of Courts Act 1971 was passed. The Constitution of India empowers the Supreme Court and High Courts to punish for contempt of themselves. The Constitution of India defines civil contempt and criminal contempt. Contempt. In India, Parliament is vested with the powers to make laws on contempt of court. In, so इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो दिया गया है उनमें से करेक्ट स्टेटमेंट बताना है आपको। 1 and 2, 1 2 4, 3 and 4, only 3। ठीक है, 10 सेकंड का टाइम लीजिए और देखिए कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। ऑल राइट, वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं, पॉज कर कर फिर से पढ़ लीजिए क्वेश्चन एंड आंसर दीजिए। चलिए, आंसर इज बी हियर। इसका मतलब ये है कि हमारा पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, हमारा दूसरा स्टेटमेंट करेक्ट है, ये स्टेटमेंट सही नहीं है, फोर्थ स्टेटमेंट करेक्ट है, क्योंकि संविधान कहीं पर भी डिफाइन नहीं करता सिविल कंटेम्प्ट को या क्रिमिनल कंटेम्प्ट को। It is not given in the constitution, definition नहीं दी गई है। तो पहला स्टेटमेंट करेक्ट है हमारा। एक कमेटी जो कि सेटअप की गई थी 1961 में under the chairmanship of late H N Sanyal, जो उस समय एडिशनल सॉलिसिटर जनरल थे। कमेटी ने एक कॉम्प्रिहेंसिव एग्जामिनेशन किया of law and law and problems related to contempt of court in the light of position obtained in a country और बाकी देशों में भी, मतलब पूरा कॉम्प्रिहेंसिव एग्जामिनेशन यहाँ पर किया गया और उनकी रिकमेंडेशंस पर जो कि दी गई थी बाय एच एन सान्याल, उनके परसुएंट में contempt of court act 1971 was passed. तो 1961 की एक कमेटी थी जिसने रिकमेंडेशन दिया था इस एक्ट को लेकर, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट को लेकर, 1971 में ये पास हुआ। तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जो है हमारे देश में वो एम्पावर्ड किए गए हैं with the power to penalise for contempt of court under article 129 and 215।
129 for Supreme Court, 215 for High Court in the Constitution of India. संविधान कहता है। स्टेटमेंट थ्री गलत है क्योंकि संविधान डिफाइन नहीं करता है सिविल या क्रिमिनल कंटेम्प्ट को। स्टेटमेंट चार बिल्कुल सही है। आर्टिकल 142 का क्लॉज टू जो है वो क्लियरली कहता है subject to the provisions of law made by on this behalf by the parliament. So parliament को ये अधिकार दिया गया है कि इसमें कानून पार्लियामेंट बना सकती है। Supreme Court shall have all and every power to make any order on the punishment of any contempt to itself. ठीक है, दस जो हमारी पार्लियामेंट है, भारतीय संसद जो है, उसको पावर दी गई है to make laws on contempt of court. तो ये चौथी स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है यहाँ पर। चलिए सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं। With reference to India consider the following statement. Government law officers and legal firms are recognized as advocates, but corporate lawyers and patent attorneys are excluded from recognition as advocates. Bar Council have the power to lay down the rules relating to legal education and recognition of law colleges. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है बताना है। One, two, both, neither. Again दस सेकंड का टाइम लीजिए, अपने आप को टाइम दीजिए, वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चंस दोबारा पढ़िए and then try and answer. चलो आंसर इज बी। पहला स्टेटमेंट गलत है यहाँ पर, सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। कॉर्पोरेट लॉयर्स और पेटेंट अटॉर्नीज जो होते हैं उनको भी लॉयर्स रिकॉग्नाइज किया जाता है और कोई भी प्रोहिबिशन नहीं है on their recognition as lawyers. सभी को लॉयर्स रिकॉग्नाइज किया गया है यहाँ पर, चाहे वो गवर्नमेंट लॉ ऑफिसर्स हो, लीगल फर्म्स को हो, है ना, उनको एडवोकेट्स रिकॉग्नाइज किया जाता है, कॉर्पोरेट लॉयर्स को भी और पेटेंट अटॉर्नीज को भी लॉयर्स ही रिकॉग्नाइज किया जाता है। स्टेटमेंट टू जो है वो बिल्कुल सही है। जो बार काउंसिल ऑफ इंडिया है हमारा, वो विजिट करती है और इंस्पेक्ट करती है यूनिवर्सिटीज़ को, लॉ लॉ कॉलेजेस को देश भर में as a part of its statutory function. जो बार काउंसिल ऑफ इंडिया का स्टैट्यूटरी फंक्शन है और प्रमोटिंग लीगल एजुकेशन और साथ में स्टैंडर्ड्स ले डाउन करना in consultation with the universities in India and state bar councils. ठीक है, बार काउंसिल ऑफ इंडिया जो है हमारी स्टैट्यूटरी बॉडी है जो कि स्टैब्लिश की गई थी under section four of the Advocates Act of 1961, जो रेगुलेट करती है लीगल प्रैक्टिस और लीगल एजुकेशन को भारत में। तो ये एडिशनल इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल गई। Next is consider the following statements. A bill amending the constitution requires a prior recommendation of the President of India. When a constitution amendment bill is presented to the President of India, it is obligatory for the President of India to give his or her assent. A constitutional amendment bill must be passed by both Lok Sabha and Rajya Sabha by special majority and there is no provision of joint sitting. बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है बताना है आप।
Again 10 seconds के लिए वीडियो को पॉज कीजिए, read the question again and answer. तो the answer to this question is again B. B ही है इसका आंसर, क्योंकि अमेंडिंग जो बिल जो अमेंड करता है संविधान को, अमेंडिंग पावर्स जो है पार्लियामेंट की आर्टिकल 368 में दी गई है। ऐसे बिल को प्रायर रिकमेंडेशन नहीं चाहिए होती है राष्ट्रपति की। तो पहला स्टेटमेंट गलत है, दूसरा सही है, तीसरा सही है। ठीक है, दूसरा 24वें संविधान संशोधन अधिनियम के अंतर्गत राष्ट्रपति को ऑब्लिगेटरी कर दिया गया है कि उनको असेंट देनी ही होगी। ठीक है, तो constitution amendment bill can be introduced by either a minister or a private member and it does not require prior permission of the president under article 368. All right, और दो संसद के किसी भी सदन में आ सकता है, can be in Lok Sabha, it can be in Rajya Sabha also. Statement 2 correct है। 24वें संविधान संशोधन ने भारतीय संविधान में, संविधान में संशोधन किया और आर्टिकल 368 में ये कहा कि भाई जो अमेंड करते हैं उसमें जो भी बिल है तो पार्लियामेंट से पास हो जाएगा तो उसको राष्ट्रपति के पास भेजा जाएगा। राष्ट्रपति को इस संशोधन के अंतर्गत बाइंडिंग हो गया उनके लिए, या उनको बाउंड कर दिया गया कि आपको अपनी सहमति देनी होगी, बाउंड टू असेंट, उनको अपनी सहमति देनी ही है, ऑब्लिगेटरी बना दिया गया उनके लिए कि वो सहमति देंगे ही देंगे। स्टेटमेंट 3 भी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। आर्टिकल 368 जो है भारतीय संविधान का requires that the Constitution of India can be amended by both the houses of parliament by special majority. ठीक है, और अगर डिसएग्रीमेंट हो जाए दोनों सदनों में with respect to passage of this bill, तो इस अमेंडिंग जो बिल होता है उसमें कोई भी जॉइंट सिटिंग का प्रावधान नहीं दिया गया संविधान में। जॉइंट सिटिंग की अगर मैं बात करूं तो जॉइंट सिटिंग केवल ऑर्डिनरी बिल के केस में है या फाइनेंशियल बिल के केस में है जो कि मनी बिल से रिलेटेड नहीं होते अंडर आर्टिकल 108। तो संविधान संशोधन विधेयक और जो धन विधेयक है, मनी बिल जो है, उनके केस में जॉइंट सिटिंग का प्रावधान हमारे संविधान में नहीं दिया गया। ठीक है, चलिए, the Constitution of India classifies the ministers into 4 ranks: cabinet minister, minister of state with independent charge, minister of state and deputy ministers. The total number of ministers in union government including the prime minister shall not exceed 15% of the total number of members in Lok Sabha. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है बताना है। 1, 2, 3, बोथ और नीदर। अगेन 10 सेकेंड का पॉज लीजिए, वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन दोबारा पढ़िए एंड आंसर कीजिए। ये भी बहुत आसान क्वेश्चन, मतलब out of all the 4 questions I would say कि सिर्फ पहला क्वेश्चन थोड़ा सा टेक्निकल हो सकता है क्योंकि वहां पे सान्याल कमेटी का फैक्ट था, अदरवाइज जो इन्फॉर्मेशन दी थी दे वर सिंपल। सेकंड क्वेश्चन थोड़ा सा टेक्निकल था because bar council of India के बारे में अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आप नहीं कर पाएंगे, अगर पढ़ा है, थोड़ा भी पढ़ा है तो आप उसको अटेम्प्ट कर सकते हो, लेकिन third and fourth questions are easy question, simple factual conceptual questions.
Answer is B for this question also. पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट है क्योंकि संवैधानिक रूप से कोई भी क्लासिफिकेशन नहीं किया गया है of the council of ministers. Article 74 और आर्टिकल 75 काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की बात करते हैं, उनकी क्लासिफिकेशन की बात नहीं करते हैं। आर्टिकल 74 कहता है that there shall be a council of ministers with uh, prime minister at the head to aid and advise the president who shall in exercise of his function act in accordance with such advice. Article 75, the council of ministers headed by the prime minister is uh, you know uh, basically accountability ensure की गई है ना, they are accountable to the uh, to the legislature. ठीक है, तो आर्टिकल 74, 75 में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का जिक्र किया गया है लेकिन क्लासिफिकेशन नहीं किया गया है। सेकेंड स्टेटमेंट जो है करेक्ट है। संविधान में संशोधन किया गया ninety first amendment act of 2003, जिससे article 75 council of ministers, ministers जो होंगे मतलब प्राइम मिनिस्टर की नियुक्ति होगी, उसके बाद उनके कहने पर, उनकी सलाह पर राष्ट्रपति जो हैं किसको नियुक्त करेंगे, मिनिस्टर्स को नियुक्त करेंगे। ठीक है, तो प्राइम मिनिस्टर की नियुक्ति के appointment of the prime minister, उनके एडवाइस पर the ministers are appointed by the president. All right, अब ये जो मिनिस्टर्स हैं कितने मिनिस्टर्स अपॉइंट किए जाएंगे, इसको एक क्लियर एक तरह से सीलिंग हम कह सकते हैं, या थोड़ा सा नंबर जो है वो क्लियर कर दिया गया कि भाई वो 15% से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं, इंक्लूडिंग दी प्राइम मिनिस्टर। ठीक है, मतलब रीज़न सिंपल था बिकॉज हॉर्स ट्रेडिंग बहुत होती थी या दल बदल बहुत देखने को मिलता था मिनिस्ट्री के लालच में, पद के लालच में, उसको रोकने के लिए ये संशोधन किया गया था 2003 में, जिसके बाद टोटल नंबर ऑफ मिनिस्टर्स, जो भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं including the prime minister, total number 15% होना चाहिए of the total strength of Lok Sabha. Lok Sabha की जो स्ट्रेंथ है उसका 15% ही, इससे ज़्यादा नहीं हो सकते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर नंबर जो है। ठीक है, चलिए, दीज बहुत इजी क्वेश्चन था, तो these were the questions for today guys. I hope आपको ये अच्छा लगे सेशन। इसके अलावा अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आप एक फ्री UPSC वर्कशॉप अटेंड कर सकते हैं हमारे करोलबाग सेंटर पर। इस क्यूआर कोड को आपको स्कैन करना है और रजिस्टर करना है खुद को। 14 जनवरी को ये होने वाली है 3 बजे से 5 बजे, और कोई भी अपने डाउट्स एंड क्वेरीज आप यहाँ पर आकर पूछ सकते हैं। इसके अलावा जो ऑफलाइन सेंटर है उनको विजिट कर सकते हैं। बहुत सारे फीचर्स आपको यहाँ मिल जाएंगे हमारे ऑफलाइन सेंटर्स के। एन डी लाइव 10 आपको कोड यूज़ करना है, इसको याद रखिएगा कोड को। ये कोड आप यूज़ करते हैं तो फ्री डेमो क्लासेस भी अवेल कर सकते हैं। इस कोड को आपको काउंसलिंग फॉर्म में फिल करना होगा ताकि आपकी डिटेल्स हमारे पास हो, तभी आप फ्री डेमो क्लासेस हमारे यहाँ सेंटर पर आकर ले सकते हैं। ठीक है, don't forget to use this code guys. So that will be all from my side. I hope you like the session. Do not forget to like, share and subscribe to the channel, and also hit the bell icon so that you get notifications about the latest update. Thank you so much. God bless. Take care. Bye bye.